The Nagari News की खास पेशकश विधायक जी में आपका स्वागत है। देखिए, जनता अपनी बात को सरकार तक पहुंचाने के लिए जनप्रतिनिधि का चुनाव करती है, जिसे हम विधायक कहते हैं। ये विधायक सदन में इन जनता की आवाज को बुलंद करते हैं। आज की इस कड़ी में जो हमारे खास मेहमान हैं वो हैं सादुलपुर से विधायक मनोज न्यांगली। मनोज जी मेरे साथ मौजूद हैं। मनोज जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत जनता का आभार जो हमें देख रहे हैं सबका।
मनोज जी, शुरुआत करते हैं विधानसभा के बजट सत्र से। बजट सत्र इस बार कुछ ऐसा रहा कि हंगामे की भीड़ चढ़ती हुई हर मिनट रहा। कैसे देखते हैं कि जनता के मुद्दों पर डिस्कशन करने के दौरान ये हंगामा जनता को कहीं ना कहीं हतोत्साहित नहीं करता?
देखिए, ये निश्चित बात है कि हमारा सदन बहुत महत्वपूर्ण सदन है। जनता के हर मुद्दे को इस सदन में लाकर सरकार के सामने जनता की पीड़ा को बताने का स्थान है। लेकिन कई बार सदन में किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर जब सरकार बचने का प्रयास करती है तो विपक्ष की ड्यूटी बनती है कि वो मजबूती से उस पक्ष को रखना चाहते हैं, लेकिन सरकार को बचना और बचाने की जो प्रक्रिया सदन में जो चलती है वो आप लोग भी देखते हैं। इसलिए हर मुद्दा सदन में अब पिछले एक महीने से विधानसभा चल रही है। मैं ये मान रहा हूं कि अब की बार सार गर्भित चर्चाएं भी हुई है, विरोध भी हुआ है, तो सदन में अच्छे मुद्दे भी आए हैं। इसलिए सदन का मैं ये मानता हूं अब तक का जो कार्यक्रम था वो बड़ा शानदार अच्छा चला था। पक्ष विपक्ष ने अपनी अपनी भूमिका ताकत से सदन में रखने का प्रयास किया, लेकिन जो आज का एपिसोड रहा थोड़ा सा गलत रहा, मैसेज गलत जाएगा। आज के छोटे से आक्रोश में हमारे साथी विधायक मुकेश जी भाकर को सदन के बचे शेष समय के लिए निलंबित कर दिया, और शेष समय मात्र कल का है, एक एक दिन। एक दिन के लिए इतना बड़ा फैसला ना होता तो सदन में और अच्छी आज हमारे माननीय अध्यक्ष महोदय ने नवाचार और अनुभव पर चर्चा का विषय था। हम सब लोगों को, छोटे-छोटे लोग हैं, हम बड़े लो-, अनुभवी लोगों का हमको सुनने को मौका मिलता, उनकी चर्चा होती, लेकिन जो भी कारण रहा, आवेश में माने, गलतफहमी में माने, जो हुआ गलत हुआ, आज की चर्चा में हम वंचित रहे, ये हमारे लिए दुर्भाग्य की बात है। फिर भी कल का सदन है, कल तक देखते हैं क्या रहता है, सदन में चर्चा का मौका मिलेगा तो फिर जनता की आवाज बनकर आवाज उठाएंगे।
मनोज जी, इस बजट सत्र में सदन के अंदर आपकी क्या भूमिका रही? क्या आप अपनी भूमिका से संतुष्ट हैं कि मैंने अपने क्षेत्र की साथ ही जनता की आवाज को पुरजोर तरीके से सदन में उठाया?
देखिए, ये मेरा सौभाग्य है और मैं सदन के हमारे अध्यक्ष महोदय का भी धन्यवाद करना चाहूँगा। हमने विधानसभा की प्रक्रिया, नियम और प्रक्रियाओं के तहत जिस जिस स्थान पर खड़े हुए, चाहे वो मेरा स्थगन का मामला हो, 295 का मामला हो, चाहे हमारा पर्ची का हो, चाहे पर्सन काल हो, चाहे हमारे बिल पर किसी पर चर्चा मिली, हमें निश्चित रूप से हर विषय पर मौका मिला और मैंने हर जनता के अंतिम छोर के उस मुद्दे को छूने का प्रयास किया। एक महीने में जनता, राजस्थान की पूरी जनता के मुद्दे, अकेले मेरे विधानसभा के मुद्दे तो रहे रहे, पर साथ ही साथ मेरे ऐसे विषय भी थे जो पूरे राजस्थान की जनता को हिट कर रहे थे और बहुत शानदार हमें मौका मिला। हमने हमारी बात को अच्छी तरीके से रखने का भरसक प्रयास किया, फिर भी कोई चूक रही तो जनता की आवाज में चूक भी माफी होती है, कोई बात रह भी जाती है तो फिर प्रयास करेंगे, फिर अच्छी तरीके से रखेंगे।
मनोज जी, इस बार सदन में देखने को मिला है कि आपने युवाओं की बात को पुरजोर तरीके से उठाया है, चाहे युवा मित्र हों, चाहे संस्कृत विभाग की लंबित भर्तियां हों, चाहे पेपर लीक के मामले हों या अन्य राज्यों की विवाहित महिलाओं के आरक्षण का मामला हो या फिर ईडब्ल्यूएस का मामला हो, युवाओं की हर बात को आपने मजबूत तरीके से रखा।
बिल्कुल, ये सारी बातें जो हमने रखी, ये जनता के जो लोग पीड़ित थे, जनता के लोगों की जो बात थी वो हमारे तक पहुंची। हमने उन बातों को सदन के पटल पर रखने के लिए, चाहे वो बेरोजगार का मुद्दा हो, नौजवान का मुद्दा हो, किसान का मुद्दा हो, मजदूर का मुद्दा हो, चाहे किसी अन्याय और जुल्म के खिलाफ कोई मुद्दा हो, हमने हर मुद्दे को छुआ है। और महिलाओं का जो मुद्दा था, हमारा बहुत बड़ा मुद्दा था। हमारे अन्य राज्य से जो महिला रा-, राजस्थान में शादीशुदा होने के बाद उसको मूल निवासी मानने का कानूनी प्रावधान है, फिर भी माइग्रेटेड शब्द लिखकर महिलाओं के साथ गलत किया जा रहा था और उस पर गवर्नमेंट ने स्वीकार किया कि विवाहित महिला को मूल निवासी माना जाता है। दूसरा, मेरा ईडब्ल्यूएस पर आप जो चर्चा कर रहे थे, ईडब्ल्यूएस 31 जनवरी 2019 को केंद्र सरकार ने पूरे भारत में लागू किया, लेकिन भारत में ईडब्ल्यूएस जब लागू किया तो उसमें बहुत सी बाधाएं जो ईडब्ल्यूएस को लाभ नहीं ले पा रहे, जैसे नगर निगम या महा, यहाँ जैसे महापौर बैठता है, यहाँ आपका 100 गज के प्लाट वाले को भी आप लाभ नहीं दे रहे हो, 5 एकड़ जमीन वाले को आप लाभ नहीं दे रहे हो, नगर पालिका में 1000 गज के प्लाट वाले को आप लाभ नहीं दे रहे हो। तो ये बहुत सी बाधाएं थी। पिछले कार्यकाल में माननीय पूर्व मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत ने राजस्थान में सरलीकरण कर दिया था। मात्र आठ लाख आय का ही एक बैरिकेड्स रखा इकोनॉमिक लिए, वो ही हमने सरकार से, केंद्र सरकार से चाहा, डबल इंजन की सरकार से माननीय मंत्री महोदय से गुजारिश भी की कि आपकी डबल इंजन की सरकार है, आपकी सरकार प्रस्ताव लेके आए कि केंद्र सरकार भी जिस तरीके का माननीय अशोक जी गहलोत ने, गहलोत साहब ने इसको आठ लाख की आय में रखा, उसे केंद्र सरकार की भर्तियों में भी ईडब्ल्यूएस आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। बहुत बड़ा मुद्दा था। सर, भी मैं निवेदन करना चाहता हूं, संसद सत्र चल रहा है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, यहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और माननीय प्रधानमंत्री जी ने ईडब्ल्यूएस लागू किया। उनसे आग्रह करता हूं कि आप हमारी आवाज को इस मीडिया के माध्यम से सुनते हैं और सुन आपका कोई मीडिया के बंधु जो देखते हैं तो आग्रह करता हूं कि आप ईडब्ल्यूएस के सरलीकरण का काम निश्चित रूप से करें, जिससे भारत के हर उस ईडब्ल्यूएस के व्यक्ति को केंद्र की भर्ती में लाभ मिले और ये बाधाएं दूर की जाएं, हटाई जाएं, ये निश्चित करनी चाहिए।
चलिए, किसानों की बात आई, किसानों के फसल बीमा को लेकर आप लगातार आवाज उठा रहे हैं, कहां तक इसमें आप सफल हो पाए?
देखिए, मेरी राय में फसल बीमा योजना किसान के लिए वैसे बहुत अच्छी योजना है, लेकिन इस योजना को जब धरातल पर किसान को देने का नंबर आता है, उस दिन हमारी इस योजना को विफल करने का प्रयास इंश्योरेंस कंपनियां करती हैं और उन्हीं बातों को हमने सदन में रखा। 2021-22, 2018, 2023, 22-23, अभी हमारा विधानसभा में बड़े गंभीरता से मुद्दे पर रखने के बाद सरकार ने जवाब भी दिया। अब 23 रबी का फसल बीमा मेरे चूरू जिले में आना शुरू हो गया है लोगों के खातों में। तो मैं चाहता हूं कि सरकार, मैं इसमें भी एक सरलीकरण की बात करना चाहता हूं, किसान को जो प्रीमियम राशि बीमा कंपनी को गवर्नमेंट देती है वो प्रीमियम राशि किसान को सीधी खाते में दे और लाइफ इंश्योरेंस की तरह ही किसान का कृषि बीमा करने के लिए फ्री होल्ड छोड़े, तब जाकर के इस बीमा कंपनियों का आधिपत्य नहीं होगा, बीमा कंपनियों के पास जाने के बाद बेईमानी नहीं होगी, क्योंकि व्यक्तिगत लोग जितनी कंपनियां उनसे कराएंगे जिससे किसान को लाभ मिलेगा। और अगर बीमा नहीं कराएगा तो किसान को उस प्रीमियम की राशि हर छठे महीने घर आ जाएगी, जिससे किसान की लागत समाप्त हो जाएगी।
बस अब झींगा पालन एक मुद्दा रहा है आपके क्षेत्र का, इसको लेकर भी आप क्या कुछ कर रहे हैं?
देखिए, मत्स्य पालन ने मेरे राजगढ़ क्षेत्र में एक हब बना हुआ है झींगा मच्छी पालन का, और एक किसान कर रहा है, अपने खेत में कर रहा है। उसके बाद मैंने झींगा मच्छी के लिए दो चीजें मांग कर रहा हूं। एक तो सब्सिडी दे गवर्नमेंट, लोन दे लाए गवर्नमेंट। और दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा उसमें मेरा है, कृषि कनेक्शन की तरह ही बिजली का कनेक्शन दे किसान को। उनमें आज आप उद्योग के हिसाब से बिल ले रहे हैं, एक एक झींगा फार्म का मासिक बिल डेढ़ से दो लाख रुपए से अधिक आता है। क्या वो व्यवसाय कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो आप एक तरफ तो हमारे वहां सूखा क्षेत्र है, जमीन का पानी खारा है, अन्य कोई उपयोग नहीं हो सकता जिस पानी का, और उस पानी से झींगा का पालन हो रहा है, तो उनको तो इनको प्रोत्साहित करना चाहिए। बेरोजगारी का दौर है, आपके युवा जिस परसेंटेज ऑफ राजस्थान में सबसे ज्यादा युवा बेरोजगारी की है, उस बेरोजगारी को आप दूर करने में कामयाब होंगे, लेकिन सरकार नहीं ध्यान कर रही। हम सरकार ने मांग करी और अब भी मांग करता हूं आपके माध्यम से, सरकार झींगा पालन वालों को सब्सिडी दे, रियायती दर पर लोन दिलाए और बिजली बिल कृषि कनेक्शन की तरह ही उनका बिल आए।
देखिए, पेयजल और बिजली पर दो दिन चर्चा हुई थी, लेकिन आपसे मैं जानना चाहूंगा कि क्या निष्कर्ष निकला जनता की ये दोनों ही महत्वपूर्ण मुद्दे हैं।
देखिए, मुझे नहीं लगा कि बिजली और पानी का निष्कर्ष हर आदमी की पीड़ा थी। मैं मानता हूं पूरे दो से माननीय सदस्य परेशान है, चाहे शामिल करते हुए उन मंत्री महोदय को भी शामिल करें, चाहे हम मुख्यमंत्री जी को भी शामिल करें, सब बिजली और पानी के लिए परेशान है, ये सत्य बात है। और हर माननीय सदस्य ने अपनी बात को मजबूती से सदन में रखा, अपने अपने क्षेत्र की बात को। और माननीय मंत्री महोदय ने, जलदाय मंत्री महोदय ने तो यहां तक स्वीकार किया कि अगर मैं जांच में भ्रष्टाचार अगर ढूंढना जाऊंगा, नीचे तक जाऊंगा, तो आपके पास एक भी कर्मचारी नहीं मिलेगा, सारे भ्रष्टाचार में डूबे पड़े हैं। इससे ज्यादा दुर्भाग्य क्या हो सकता है राजस्थान का, जब आप मानते हो कि मेरा सारा कर्मचारी भ्रष्टाचार में डूबे हैं। जल जीवन मिशन को सफाया कर दिया, जनता को पानी नहीं मिलेगा, बिना पानी उत्पादन के, बिना संग्रहण के आप पानी नहीं पिला पाओगे। मैंने सजेस्ट भी किया उस समय जल, और आज भी करता हूं आपके माध्यम से। ये राजस्थान प्रदेश बहुत विस्तृत प्रदेश है, इसके पास गोचर भूमि अथा भंडार है। आज भी मैंने मंत्री महोदय को सलाह दी कि आप दो बीघा पांच बीघा में प्रत्येक गांव में एक बहुत बड़ा तालाब बनाओ, उसका इतना ही बड़ा क्षेत्रफल में उसका पायतन बनाओ, उसकी चार दीवारी बनाओ, इस पानी को उत्पादन करो, गांव का गांव में पानी उत्पादन करो, उसी गांव को उसकी सप्लाई करो। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं राजस्थान की नब्बे परसेंट जनता का पानी का समाधान हो जाएगा। ये पाइपों के माध्यम से ले जाना चाहते हैं इनके अधिकारी, पानी लाते कोई सौ सौ किलोमीटर दूर से पाइप के माध्यम से, उसकी छिजत होते होते, लीकेज होते होते गांव में जब पहुंचता है तो लोग के टाई टाई फिश। हर घर नल होगा, हर घर जल नहीं होगा। मैं तो मोदी जी को भी कहना चाहता हूं, जल जीवन मिशन के आंकड़े सदनों में आप बताना चाहते हो कि हमने इतने घरों को नल का जल का कनेक्शन दे दिया, इससे फायदा नहीं होगा। आपने जल कितने घरों में पहुंचा दिया उसके आंकड़े पैदा करो।
मतलब शिक्षा किसी भी राज्य की रीढ़ की हड्डी कही जाती है और वहां की सुरक्षा एक तरह से आपका सम्मान होता है, लेकिन इस बार दोनों ही विषयों पर सदन में चर्चा नहीं हुई।
बिल्कुल बहुत बड़ी बात है, सरकार इस मामले में बैकफुट पर थी।
सरकार गृह विभाग पर चर्चा नहीं करना चाह रही थी, शिक्षा विभाग पर चर्चा नहीं करना चाह रही थी। शिक्षा विभाग पर बहुत बड़ा, सबसे राजस्थान में अधिक कर्मचारी अगर हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में है। जिंदगी का और देश का भविष्य, यूथ अगर आगे बढ़ के आता है, बच्चों का भविष्य वो शिक्षा के माध्यम से आता है। और गृह की अगर बात करें तो इस देश का, प्रदेश का रहने वाला प्रत्येक नागरिक उस पुलिस सुरक्षा के घेरे में कानून की पालना की बात करना चाहता है। आज तक के सदनों में कभी नहीं हुआ, शिक्षा और गृह विभाग को demand को कभी बाहर नहीं किया गया, लेकिन अब की बार सरकार बैकफुट पर होकर उन्होंने उसके ऊपर चर्चा नहीं कराई। अब ये समझ में नहीं आया कि सरकार क्यों नहीं करना चाहती। कमजोरी छिपाने से कमजोरी नहीं छिपती, कमजोरी का सामना करोगे तो मजबूती से उसे निपटा जा सकता है। आप अगर उस पर चर्चा करते, 200 सदस्य आपको सलाह देते, राय देते, विचार करते, उनमें आपको अच्छे सुंदर सुझाव आते तो आप उसमें सुधार करते, लेकिन सुझाव ही नहीं लोगे तो फिर अकेले दिमाग से आप कुछ नहीं कर पाओगे, इसलिए दिमाग कमजोर है।
बस अब राजनीति से इतर थोड़ी सी बात करते हैं कि युवाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ता जा रहा है। ravindrasinghbhati एक नाम है जो काफी चर्चाओं में है। पहले विधानसभा चुनाव, लोकसभा चुनाव में भी हार ज्यादा चर्चाओं में रही। बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ का ये कहना है कि ये वो लोग हैं जो जातिगत जहर फैला रहे हैं। क्या आपका इसमें वक्तव्य?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जी ने क्या कहा, मैं उस विषय पर नहीं जाते हुए मैं कहना चाहता हूं कि हम वो लोग हैं जो छोटे से स्थान से खड़े होकर सामान्य घरों से निकल कर आए हैं और युवा जो नौजवान साथी हमारे साथ खड़े हैं, 36 कौम के लोग हमारे साथ खड़े, तभी सदन में आता है कोई व्यक्ति। किसी जाति से आने की हिम्मत है तो कोई बोल के कहे कि मैं एक अकेली जाति का वोट लेके आऊंगा, नहीं आ सकता। कोई भी अपनी अकेली जाति के वोट से राजस्थान की विधानसभा में नहीं आ सकता। इसलिए हम 36 कौम के संरक्षक हैं, 36 कौम के लोग हमसे स्नेह और प्यार करते हैं और वो युवा हमको पसंद करते हैं, तभी हमको राजस्थान की विधानसभा में भेजा है। ravindrasinghbhati के बारे में अगर उन्होंने कुछ कहा है तो मैं ये कहना चाहता हूं, ravindrasinghbhati ने अपनी काबिलियता के भरोसे एक अकेला व्यक्ति उस पाकिस्तान के बॉर्डर से जीत के आया है, जिस बॉर्डर पर क्षेत्रफल की बात करो तो 400 किलोमीटर में विधानसभा होगी और वहां से जीत के आया। युवाओं का मन उसने तो मैं तो कहता हूं उसके विधानसभा ने पूरे विश्व पटल पर अपना नाम की छाप छोड़ी है। ऐसे व्यक्तित्व के लिए वो अगर कहे तो जहर घोलने, जहर तो उनके लोग घोल रहे थे सदन में, जिनको हमने नकारा है, उनको टकराव किया है, हमने अपनी बात को रखा है कि नहीं कह सकते ऐसा। तो फिर ये तो इश्यू अलग-अलग विचार है, लेकिन मैं कहता हूं अपनी किसी की बढ़ते हुए कदमों को हर व्यक्ति खींचने की कोशिश करता है। बढ़ते हुए कदमों के खिलाफ दुनिया बोलती है, क्यों? जब बीजेपी और congress दो दल है यहाँ, इन दो दलों के बीच में जो कोई तीसरा जीत के आता है तो कहीं ना कहीं दोनों को तकलीफ होती है थोड़ी थोड़ी।
कि कहीं नए आ गए लोग, आते रहेंगे। जनता प्रेम करने चाहिए, हमें इनके स्टेटमेंटों से कोई लेना देना नहीं है, हमसे सिर्फ एकमात्र उस जनता से लेना देना है जिन्होंने राजस्थान की विधानसभा में हमको चुनकर भेजा है। उस जनता का प्रेम और स्नेह हमारे ऊपर बना रहे। उस जनता को हक और अधिकार है कि हमसे लड़े, हमसे बात करे, हमारे अपने हक अधिकार से हमको अपनी मांग करे, उनके लिए हम तैयार हैं। और बाकी इनके जवाब के लिए हम तैयार नहीं है, कोई जरूरत नहीं है हमें इसकी जरूरत। जवाब
मतलब सत्ता पक्ष का जो बीजेपी है वो कह रही है कि डबल इंजन की सरकार है, ऐसा करेंगे कि देखते रह जाओगे। विपक्ष कह रहा है पर्ची की सरकार है। तो ये डबल इंजन और पर्ची की सरकार में आपको नहीं लगता कि जनता अब पिसती हुई नजर आने लगी है?
मुझे तो देखिए आठ नौ महीने का समय हो गया, आठ महीने हो गए शायद सरकार को बने हुए, आठ महीने के इसका समय में मुझे अभी दो दिन पहले मैंने माननीय मंत्री झाबरमल जी खर्रा का स्टेटमेंट पढ़ा था। झुंझुनू में वो कोई मीटिंग लेने गए थे, वहाँ जनता ने, इन्हीं के लोगों ने, कार्यकर्ताओं ने कहा कि हमें नहीं लगा अभी तक आपकी सरकार बन गई क्या। और फिर खर्रा साहब ने जो स्टेटमेंट दिया माननीय मंत्री महोदय ने, उन्होंने कहा कि अभी लगेगा आपको दो तीन महीने बाद, अब भी दो तीन महीने बाद लगेगा और एक साल बीतने को जा रहा है, तो फिर सरकार तो मैं ये मान रहा हूं कि सरकार खुद ही स्वीकार कर रही है, अभी तो उनको भी नहीं लगा है कि भी सरकार बन गई क्या। तो ये पर्ची की सरकार हो चाहे डबल, डबल इंजन की सरकार हो, मैं इतना कहना चाहता हूं इनके सदनों में आंकड़ा आज तक चाहे congress ने भी गिनाए हैं, भारतीय जनता पार्टी ने भी गिनाए हैं, अंतिम छोर पर तहसील मुख्यालय पर जाके देखो आप लोग, भ्रष्टाचार का आलम है। पुलिस थाने में कोई सुनने वाला नहीं, एसडीएम ऑफिस में सुनने वाला नहीं, तहसील ऑफिस में सुनने वाला नहीं, बिजली बोर्ड में सुनने वाला नहीं, पीएचडी में सुनने वाला नहीं, पीडब्ल्यूडी में सुनने वाला नहीं, पंचायत समिति में सुनने वाला नहीं, किसी भी डिपार्टमेंट में जाओ वहाँ आपकी कोई सुनने वाला नहीं है। तो ये आंकड़े फैल हो जाएँगे, धरातल पर जनता आपके खिलाफ खड़ी होने के अभी तैयार हो गई है।
बजट में एक बात आई थी, वन स्टेट वन इलेक्शन, कैसे देखते हैं?
<laughs> मुझे तो अभी लगता है इनको ये भी महसूस नहीं हो पाया कि हम आगे कार्यकाल को बढ़ा लेंगे, बढ़ाएँगे, घटाएँगे, इनके समझ में नहीं आया। आर्टिकल, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रावधान है किसी भी चुने हुए जनप्रतिनिधि को पाँच साल के उस कार्यकाल को आप किसी भी सूरत में घटा नहीं सकते। तो ये घटाने वाले सब्जेक्ट पर अगर विचार कर रहे हैं ना, तो ये गलत कर रहे हैं। सारे लोग न्यायालय में जाएँगे, एक भी व्यक्ति अपना कार्यकाल पूरे करे बिना नहीं मानेगा। लेकिन ये कार्यकाल को बढ़ा सकते हैं, ये तय है। पाँच साल किसी भी जनप्रतिनिधि का समय आया, उसके बाद प्रशासक लगा के ये समय को बढ़ा सकते हैं और चुनाव एक साथ करा सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगा ये करा पाएँगे, क्योंकि ये तीन चार टुकड़ों का चुनाव है और चार टुकड़ों को आप एक साथ अगर करना चाहोगे तो फिर संभव नहीं है कि ये कर पाएँगे, क्योंकि पंचायत समिति का अलग चुनाव हुआ, जिला परिषद का अलग चुनाव हुआ, सरपंचों के तीन टुकड़ों में अलग चुनाव हुए, नगर निगमों के, नगर पालिकाओं के तीन कार्यकाल अलग अलग हैं, तो आप कैसे उनको एक साथ कर पाओगे? मुझे नहीं लगा। करने का एक ही तरीका है, सभी का कार्यकाल पूरा कराते जाओ, प्रशासक लगाते जाओ और सबका पूरा कार्यकाल हो जाए, उस दिन अगर चुनाव कराओगे तो हो सकता है, नहीं तो फिर इनके चुनाव नहीं होंगे। तो जब दिसंबर की बात करेंगे हम दिसंबर में चुनाव करा देंगे, कैसे करा देंगे? आगे इसलिए नहीं ले जाना चाहते कि हमारी तब तक और किरकिरी हो जाएगी, हमारे लोग जीत नहीं पाएंगे।
बस अब मेरा अंतिम सवाल, नौ महीने का समय हो गया है, अगले चार साल तीन महीने में manoj न्यांगली के प्रमुख मुद्दे और चुनौतियां जिन पर पार पानी है।
देखिए, चुनौतियां तो हमारे सामने सुबह से उठने से लेकर रात को जब तक नहीं सोते, नींद नहीं आ जाती, तब तक चुनौतियां सामने खड़ी रहती हैं। और चुनौतियों को हम हर चुनौती को पार करके आए हैं और चुनौतियों तो हमारे लिए अब हमने उसको स्वीकार कर लिया। चुनौती हमारे लिए खुशखबरी है, क्योंकि कोई चुनौती आएगी उसको हम पार करेंगे तो हमारे लिए अच्छा है ना कि हम कुछ पार करने के काबिल हैं। और चार साल में मुख्य मुद्दे, मेरी जनता को समय पे पानी मिले, समय पे बिजली मिले, और मेरा R U I D P sewer, sewerage line की मेरी सरकार से मांग है, अगर वो हो तो हम चाहते हैं कि, कि हमारा सबसे बड़ा मुद्दा नहर का, सिद्धमुख में चकबंदी और मुरबाबंदी का जो मुद्दा है उसको हमने सरकार के सामने रखा है, लिखित में भी रखा है, सदन में भी रखा है। और जनता की हर लड़ाई को हर पटल पर लड़ूंगा, चाहे सरकार के सामने सदन में लड़ना पड़े, चाहे मुझे रोड पर लड़ना पड़े, चाहे मुझे प्रशासनिक अधिकारियों के सामने लड़ना पड़े, निश्चित रूप से जनता की हर लड़ाई को लड़ने के लिए हम तैयार हैं। हमारे ऐसी स्थिति हो गई, मेरे एक नगर पालिका है जो पिछले congress के कार्यकाल में उसको कंगाल नगर पालिका बना दिया गया, वहां सफाई कर्मचारियों की तनख्वाह देने के लिए पैसा नहीं है, जनरेटर वालों को देने के लिए पैसा नहीं है, टिप्पर ठीक करने के लिए पैसा नहीं है, लूट के खा गए पांच वर्ष में। इससे लुटेरों की फौज है, तो ये लुटेरों की फौज चाहे इधर हो चाहे उधर हो, लूट के खाएंगे तो फिर जनता की तो बहुत पीड़ाएं रहेंगी। इसलिए हर लड़ाई हम लड़ते हैं। सदन में हमने लिखित में दिया नगर पालिका के जो जो अनियमितताएं करी है उनकी सबकी जांच करी जाए। और भ्रष्टाचार में जिस तरीके मेरे मुद्दे हैं, मेरा तहसीलदार ने गबन किया उसकी चर्चा हुई है, नलकूपों को बिना बनाए पैसे उठा लिए उसकी चर्चा हुई है, सदन में जांच की बात हुई है। और निक्कर टी शर्ट बेचने वाले क्रीड़ा परिषद के दंपत्ति का मुद्दा भी मेरे सदन में मैंने रखा था। एक अरब छब्बीस करोड़ रुपए का मामला है। माननीय मंत्री महोदय ने मुझे आश्वस्त किया था कि हम निश्चित रूप से इसकी जांच कराएंगे। छह महीने तो हो गए, अभी तक तो जांच हुई नहीं। पता नहीं मंत्री जी सरकार कोई क्यों ढीले हैं। अगर नहीं करेंगे तो मैं फिर सदन में भी रखूंगा और आश्वासन समिति के सामने भी रखूंगा कि सदन में मंत्री महोदय ने आश्वासन दिया था, उसकी जांच कराई जाए।
बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ सादुलपुर के विधायक manoj न्यांगली। देखिए, सदन में पुरजोर तरीके से यदि आवाज उठी है तो वो एक ही उठी है और वो है manoj न्यांगली की। युवाओं के मुद्दे हों या फिर विवाहित महिलाओं का मुद्दा हो, किसानों को फसली बीमा हो, इन सभी मुद्दों को पुरजोर तरीके से उठाया है। साथ ही पक्ष और विपक्ष दोनों को बताया है कि सिर्फ आप ही नहीं, हम भी सदन में हैं। आप देखते रहिए The Nagari News. मैं हूं ललित वर्मा।